तो आज की क्लास में डिस्कस करेंगे O Nightingale written by John Milton, ठीक है ना। ये जो ओ नाइटिंगल ये पोएम है जॉन मिल्टन की, ये पहली पोएम है, सॉरी ये पहली सोनेट है जॉन मिल्टन की, and it was published in sixteen forty five volumes. सभी लोगों को पता होना चाहिए, तो काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। आज इसको डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं और ये हर किसी के लिए इंपॉर्टेंट है, चाहे वो आपका टी जी टी एग्जामिनेशन हो या पी जी टी हो, एल टी ग्रेड हो, किसी भी तरीके के एग्जामिनेशन के लिए ये इंपॉर्टेंट रहने वाली है, है ना। ओके, सौम्या मिश्रा, आफरीन, निधि, चलिएगा तो स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले इनके कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट के बारे में डिस्कस करेंगे, उसके बाद में आगे बढ़ते हैं। ये हमारा पोएम का टेक्स्ट है जो आप लोगों को पढ़ना है, और टेक्स्ट को पढ़ने से पहले मैं इसकी कुछ डिटेल स्टडी कराने वाला हूँ, जिससे कि आपको ये टेक्स्ट अच्छे तरीके से समझ में आ जाए। तो पहले हम पोएम को एनालाइज करेंगे कि पोएम आखिर है क्या है, ठीक है। तो पोएम क्या है? O Nightingale is also known as Milton sonnet. इसको मिल्टन से सोनेट नंबर वन भी कहा जाता है, ध्यान रखिएगा, ठीक है ना। ओ नाइटिंगल क्या है? ये मिल्टन की सोनेट नंबर वन है, और सोनेट नंबर वन से लेकर टेन तक, सोनेट नंबर वन से लेकर टेन तक जो इनका सिक्सटीन फोर्टी फाइव का वॉल्यूम था, ठीक है ना, उसमें इनको पब्लिश किया गया था। So it present a contrast. अगर हम बात करें इस पोएम में आखिर होता क्या है, तो इसमें एक कॉन्ट्राडिक्ट, कहने का मतलब विरोधाभास क्रिएट किया गया है, कॉन्ट्रास्ट क्रिएट किया गया है। और कॉन्ट्रास्ट क्रिएट किया किस किस में गया है, तो दो वर्ड हैं, एक है आपका नाइटिंगल और दूसरा है आपका कुक्कू। तो नाइटिंगल बेसिकली क्या है, ये एक लव वर्ड है, the symbol of love and prosperity. और जो कुक्कू है वो आपका एक हेटर्ड वर्ड है, the symbol of hatred, jealousy, ठीक है ना। So the theme of the poem is the contrast and strife between love and hate. तो इसकी जो थीम है वो क्या है, लव एंड हेट के बीच में कॉन्ट्रास्ट और strife. Where love succeed because it has more strength than hate. और इस पोएम में जो लव है वो सक्सेसफुल हो जाता है, उसका रीजन क्या है, क्योंकि लव में स्ट्रेंथ ज्यादा होती है हेट की बजाय, ठीक है ना। So the nightingale is in this poem is the subject. इस पोएम का जो सब्जेक्ट है वो आपका क्या है, वो नाइटिंगल है। Its main idea suggest that the love eventually prevails. The tone of the poem is paradoxical. अगर इस पोएम की टोन की बात कर लें तो इसकी पोएम क्या है, पैराडॉक्सिकल है। अक्सर क्वेश्चन पूछे जाते हैं टोन कैसी है, तो आप लोगों को याद रखना है। The speaker in this poem is the poet himself. अगर बात आती है कि इस पोएम का स्पीकर कौन है, तो इस पोएम का जो स्पीकर है वो स्वयं पोएट है, ध्यान रखिएगा। कहने का मतलब जॉन मिल्टन इस पोएम में स्पीकर है, याद रखेंगे, ठीक है ना। So the speaker present contrast between love and hate. यहाँ पर John Milton love and hate के बीच में कॉन्ट्रास्ट क्रिएट करते हुए नजर आते हैं। सिंबॉलिक वे में वो नाइटिंगल को बर्ड ऑफ लव बोलते हैं, यानी कि लव का सिंबॉलिक फिगर बताते हैं। और जो कुक्कू बर्ड है वो हेट का सिंबल बताया जाता है। ये क्वेश्चन कई बार एग्जामिनेशन में पूछा गया है, तो आप लोग इसको याद रखिएगा, ठीक है। And since the sound of a nightingale are pleasing to the ears, जैसा कि पोएम में पोएट बताते हैं कि नाइटिंगल का जो साउंड है वो कैसा है, प्लीजिंग टू the ears, ये सभी के कानों को भाता है, सब लोग इसको पसंद करते हैं और अपने आप में ये म्यूजिकल है, यानी कि इसका साउंड म्यूजिकल है नेचर में। So these can give a feeling of hope, इस वजह से इसका जो साउंड है, इसका जो म्यूजिक है नाइटिंगल का, वो एक फीलिंग क्रिएट करता है लोगों के मन में, किसकी, नई उम्मीद की, नई आशा की किरण जगा देता है। और उन लोगों के बीच में तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट साबित होता है जो कैसे है, जो प्यार के बीमार है, मतलब जो लवर है। लवर्स के लिए ये क्या है, एक फीलिंग ऑफ होप है, एक आशा की नई किरण है। The poem begins with, poem की शुरुआत होती है इन लाइन से, O nightingale that on your balmy spray. तो ओ नाइटिंगल यहाँ पर क्या है, यहाँ पर एड्रेस किया जा रहा है, नाइटिंगल को एड्रेस कर रहे हैं जॉन मिल्टन, और कहते हैं hey nightingale that on your balmy spray. Balmy spray का मतलब है तुम्हारा जो मधुर, ठीक है ना, जो जिसमें सुख की झलक निकलती है, मधुरता भरा जो ध्वनि है, ठीक है ना, on your bloomy spray thou with fresh hope the lovers heart doest. तो ये क्या करता है, ये लोगों में जो लवर्स है उनमें एक नई आशा की उम्मीद, नई आशा की किरण जगा देता है। अभी हम पोएम को डिस्कस करेंगे, पहले इसको अच्छे तरीके से समझ लीजिए। तो इन लाइंस में क्या होता है, here the nightingale symbolize love and success. In lines में जो नाइटिंगल है वो किसको करती है, सिंबलाइज लव और सक्सेस को सिंबलाइज कर रही है। ये सेपरेटली लाइन में आप लोगों को इसलिए पढ़ा रहा हूँ क्योंकि क्वेश्चन सेपरेटली लाइन से आता है। क्वेश्चन ये दे दिया जाए कि O nightingale that on your balmy spray thou fell thou with the fresh hope the lovers heart doest. तो here the nightingale symbolize what, तो यहाँ पर जो नाइटिंगल है वो किस चीज को सिंबलाइज कर रही है, तो वो सिंबलाइज कर रही है लव एंड सक्सेस को, ठीक है। The chirps of the nightingale, chirps का मतलब होता है साउंड, यानी उसकी जो चहचहाहट होती है, उसकी जो स्वीट वॉइस होती है, उसकी बात हो रही है, ठीक है ना। The chirps of the nightingale are melodious, इसका जो साउंड है, इसकी जो चहचहाहट है वो बहुत ही मेलोडियस होती है। And bring joy and feelings of success in love to those who walk by and hear the melodic sound. और उन लोगों के मन में एक सक्सेस की उम्मीद जगा देती है, फीलिंग कर देती है कि हमारा जो प्यार है वो सक्सेस होगा, है ना। And love to those who walk by and hear the melodic sound, उन सभी लोगों के बीच में, उन सभी लोगों के मन में जो इसको सुनते हुए गुजरते हैं या सुनते हैं इस मेलोडिक साउंड को, कौन से वाले मेलोडिक साउंड को, जो नाइटिंगल क्रिएट करती है उसको।
नेक्स्ट लाइन हमारे पास में while the jolly hours lead on propitious May. तो यहाँ पर दिया गया आवर्स एक बहुत ही सिग्निफिकेंट फैक्ट है। आवर्स बेसिकली ज्यूज की बेटे के लिए यहाँ पे यूज किया गया, जब मैथोलॉजिकल फिगर के रूप में यूज किया गया है, आप लोग उसको याद करिए। तो आवर्स क्या था? आवर्स एक गैटी थी, गैटी का मतलब स्पिरिट से हुआ करती थी। तो जनरली उनके डांस करने से, जब वो डांस करती थी तो सीजन की चेंजिंग होती थी, ठीक है ना। तो यहाँ पर ये बोला जा रहा है कि while the jolly hours lead on propitious May, जो खुश जॉली है यानी कि जो खुश मिजाज स्पिरिट्स है, जिसके डांस करने से किसकी शुरुआत होती है, मई के महीने की शुरुआत होती है। It gives the feeling of positivity, तो ये जो फीलिंग होती है इसके साउंड की, ये पॉजिटिविटी हमें देती है, सक्सेस की फीलिंग देती है, उम्मीद की फीलिंग देती है, इमोशनल इंटेंसिटी क्रिएट कर देती है एंड इमेजिनेटिव फ्रीडम देती है। हम कुछ भी सोच सकते हैं, कुछ भी हम कर सकते हैं to the new love and potent success in love. और हमको पूरा भरोसा हो जाता है, जो लवर्स होते हैं उनको पूरा भरोसा हो जाता है कि हमारा जो प्यार है वो कैसा होगा, सक्सेसफुल होगा, मतलब हमें हमारी प्रेमिका, हमें हमारा प्रेमी मिल जाएगा, क्योंकि इसका जो म्यूजिक है वो बहुत ही ज़्यादा इंस्पिरेट। आगे दिया गया the cuckoo is the complete opposite of the nightingale. अब यहाँ पे पैराडॉक्स का यूज किया गया, पोइट यहाँ पे कुक्कू के बारे में डिस्क्राइब कर रहे हैं। तो एक तरफ नाइटिंगल क्या है, सिंबल ऑफ लव है ना, सिंबल ऑफ प्रॉस्पेरिटी, लेकिन यहाँ पर है the cuckoo is the complete opposite of the nightingale. Cuckoo नाम का जो वर्ड है वो जस्ट अपोजिट है नाइटिंगल का, because it is known as a hate bird. According to the poet इसको हेट बर्ड कहा गया है। Now timely sing ere the rude bird of hate. Poet कहता है now timely sing, hey nightingale तुम भी समय से गाया करो, तुम भी समय से गाया करो। Ere the rude bird of hate, इससे पहले कि ये जो रूड बर्ड ऑफ हेट है ये अपना गाना शुरू कर दे, मतलब ये अपनी आवाज शुरू कर दे, उससे पहले तुम टाइम से गाना गा दिया करो, क्योंकि जब ये गाना गाएगी तो ये हमारे अंदर हेट क्रिएट करेगी, ठीक है ना, हमारे अंदर डिस्कम्फर्ट क्रिएट करेगी। लेकिन अगर इससे पहले तुम गा दोगी now timely sing इरे, तो लोग खुश हो जाएंगे, उनके अंदर एक उम्मीद की किरण जगेगी, सक्सेस की फीलिंग आएगी। Its sounds and chirps are completely different. तो जो बर्ड ऑफ हेट है इसका साउंड बिल्कुल डिफरेंट होता है फ्रॉम the nightingale, nightingale से, ठीक है, याद रखिएगा। As the cuckoo is representing cuckoldry and jealousy, क्योंकि इसके अंदर क्या होता है, कुकोल्डरी, जेलसी, ठीक है ना, मतलब बहस करना, घृणा करना, जेलस होना, ठीक है, और एक तरीके की डिस्कम्फर्ट की फीलिंग, यानी हर तरीके की जो निगेटिव फीलिंग होती है वो इसके साउंड को सुनने के बाद में किसी भी लवर के अंदर क्रिएट हो सकती हैं। एक पर्सन जो इसके साउंड को सुनेगा वो इरिटेट हो जाएगा, उसके मन में हेटरेट की फीलिंग आ जाएगी, डिस्कम्फर्ट फीलिंग करेगा और उसे अनसक्सेसफुल लगना शुरू हो जाएगा हर चीज़ का।
So the chirps of the cuckoo are just two note sound similar to the cuckoo clock. Cuckoo clock जो होती है जिसकी आवाज किसी को पसंद नहीं आती, उसी तरीके से कुक्कू का जो साउंड है, कुक्कू बर्ड का, उसी तरीके से माना गया है। Its sounds are harsh, cuckoo का जो साउंड है वो हार्श होता है। This is considered as an auditory imagery, ठीक है, of the feeling of jealousy. इसको फीलिंग ऑफ जेलेसी माना गया है, यानी कि जॉन मिल्टन इसको फीलिंग ऑफ जेलेसी कहते हैं और हेट बताते हैं इसके अंदर। Those who hears these sound, वे सभी लोग जो इस कुक्कू के साउंड को सुनते हैं, एंड अप फीलिंग्स एनॉयड, वो क्या कहते हैं, वो गुस्सा होना अपने अंदर, एंग्रीनेस, ठीक है ना, और फ्रस्ट्रेशन, इन सब का क्रिएशन कर देते हैं, क्योंकि इसका जो साउंड होता है वो बहुत ज़्यादा बेकार होता है, बहुत ज़्यादा इरिटेटिंग होता है। So this annoyance could trigger anger, और इसी एनोयंस के कारण, इसी एंग्रीनेस के कारण हम बहुत ज़्यादा अत्यंत क्रोधित हो जाते हैं। यह हमें अत्यंत क्रोध की ज्वाला में ढकेल देती है। That is associated with the hatred, और क्रोध घृणा का पात्र होता है। तो क्रोध आएगा तो घृणा तो ऑटोमेटिक ही अपने दिल में क्रिएट हो जाती है और हमारे अंदर उत्पन्न हो जाती है होपलेसनेस, हम फ्रस्ट्रेट हो जाते हैं। Thus the speaker propose that the nightingale sing him uh, sing for him before the bird of hates foretells his fate. तो इसीलिए जो पोएट है जॉन मिल्टन है, उससे रिक्वेस्ट करता है नाइटिंगल से कि हे नाइटिंगल, तुम उससे पहले गाओ, जो हेट्रेड बर्ड है यानी कि जो कुक्कू है, इससे पहले कि कुक्कू गाना शुरू कर दे अपना, उससे पहले तुम गाना शुरू कर दो, क्योंकि अगर कुक्कू ने गाना शुरू कर दिया तो कुक्कू मुझको अपने गाने में क्या बताएगी, Cuckoo will tell foretell my hopeless, वो मुझे होपलेस की तरफ ले जाएगी। Doom in some grove near, यानी कि किसी दूर इलाके में जब वो गा रही होगी तो उससे मेरी होपलेसनेस बढ़ जाएगी, क्योंकि वो हेट्रेड वर्ड है, उसके अंदर डिस्कम्फर्ट होता है, इरिटेशन होती है। तो इससे पहले तुम अपना गाना शुरू कर दो। So according to the poet, this word could be usually found chirping nearby whenever someone is facing hate issues or going through bad time. ये जो वर्ड होता है यानी कि जो कुक्कू होती है, according to the poet, poet ये कहता है कि ये कुक्कू हमें उस हर जगह पर मिल जाएगी जहां पर लोग परेशान होंगे, यानी कि बुरे वक्त से गुजर रहे होंगे, उस हर जगह पर हमको ये कुक्कू बोलती हुई नजर आ जाएगी। ऐसी जगह पर नजर आ जाएगी कुक्कू बोलते हुए जहां पर लोग घृणा के पात्र होंगे, लोगों के अंदर घृणा उत्पन्न हो रही होगी, है ना, और बुरा समय चल रहा होगा। तो पोएट उससे यही कहता है कि मेरा बुरा समय चल रहा है, इससे पहले कि ये कुक्कू गाना शुरू कर दे, तुम गाना शुरू कर दो, जिससे मेरे माइंड में एक पॉजिटिव फीलिंग क्रिएट हो जाए।
तो the poet complains that the nightingale often sings too late. Poet का कहना यह है, नाइटिंगल से पोएट कहता है कि तुम हमेशा लेट गाती हो। As thou from year to year hasn't sung too late, कि साल दर साल बीतते जा रहे हैं, मैं काफी सालों से देखता हुआ चला आ रहा हूं, तुम गाती तो हो, जब भी गाती हो रिलीफ देती हो, आनंद देती हो, सुकून देती हो और सफलता की एक फीलिंग देती हो, बट जब भी गाती हो देर से गाती हो, यानी तब तक तो सब कुछ खत्म होने वाला होता है, तब तुम मुझको रिलीफ देने के लिए आती हो। He is however ready to serve whatever the nightingales mate love or muse. वो ये कहता है पोएट के ऐसा क्यों है, what is the reason behind this, कि तुम हमेशा लेट गाती हो, क्योंकि तुमको प्यार के लिए बनाया गया है, लोगों के अंदर प्यार की फीलिंग जगाने के लिए बनाया गया है, तुम्हारे गाने में स्वीटनेस है, ठीक है ना, पॉजिटिविटी है। तो अगर तुम्हारे अंदर ये सारी चीजें गॉड ने दी हैं तो क्या गॉड तुमको बुला लेता है अपने किसी खास व्यक्ति को तुम्हारे गाने सुनवाने के लिए? तो अगर गॉड तुमको बुला लेता है या कोई म्यूज तुमको बुला लेती है, म्यूज का मतलब कोई गॉडेज, ठीक है ना, या फिर किसी को प्यार करने के लिए तुम खुद चले जाते हो, तो अगर इन दोनों में से कोई भी चीज तुमको बुला लेती है अपना गाना सुनने के लिए, तो whether the muses or love call thee his mate, इनमें से कोई भी चीज अगर बुला लेती है, the word muses allude to the Greek goddess of poetry. तो पोएट ये कहता है कि तो मैं तो दोनों की सेवा करता हूँ, because I am a poet and I am a lover, तो तुमको मेरे लिए भी गाना चाहिए और सबसे पहले गाना चाहिए। तो ये हमारी पोएम का एक शॉर्ट डिस्क्रिप्शन था जो मैंने आपको सुनाया, ठीक है ना। सभी लोगों को I hope के समझ में आ गया होगा। अब हम आगे चलेंगे, थोड़ा सा इसका स्ट्रक्चर एनालाइज करेंगे। तो एक बार मुझे बता दीजिएगा सभी लोग कि मेरा जो एक्सप्लेन किया हुआ था वो आपको बिल्कुल समझ में आया कि नहीं आया। मैंने आपको लाइन वाइज एक्सप्लेनेशन किया है, अब मैं बल्क में अभी पोएम का एक्सप्लेन करूंगा, ठीक है। Okay, Saumya Mishra, Afreen, you Pandey, Afreen, Sheetal Rajput, बिल्कुल क्लियर हो गया ना। देखिए अभी तक जो प्रॉब्लम आ रही थी आप लोगों की, वीडियो कभी चिपक जाती थी कभी वो, तो वो आप लोगों की डिमांड पे मैंने जो फीचर लगवाया था जिसमें आप अपना जो ऑप्शन था आ, क्या कहते हैं आ, यानी कि रिजोल्यूशन को कम और ज़्यादा करने वाला, उसकी वजह से था, तो वो फीचर मैंने हटा दिया। उसके बाद में आपका सब कुछ सही चल रहा है, वो फीचर ही प्रॉब्लम कर रहा था। हाँ अर्चना त्रिपाठी बताइए क्या प्रॉब्लम है। चलिए यस सर, फोर है, वेरी गुड। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट वन। अभी तो हमारे पास बहुत कुछ है इसमें बताने के लिए। अब हम बात कर लेते हैं इसके स्ट्रक्चर के बारे में, इसका स्ट्रक्चर कैसा है। जितने भी क्वेश्चन आते हैं पोएट के पोएम पर, वो सभी थीम पर बेस्ड आते हैं, उनके स्ट्रक्चर पर बेस्ड आते हैं। तो the poem has fourteen lines. कितनी लाइन है इसमें? फोर्टीन लाइन है, क्योंकि पोएम क्या है आपकी, सोनेट है।
Poem क्या है आपकी? एक सोनेट है। And it is written in Italian format, यानी कि इसको पेट्राचन फॉर्मेट में लिखा गया है, पेट्राचन सोनेट स्टाइल में इसको लिखा गया है। इसकी राइमिंग स्कीम क्या है? A B B A A B B A C D C D C D. इस लास्ट वाली को आप याद रखिएगा क्योंकि ये वाली तो सभी पेट्राचन फॉर्मेट की सेम होती है, लेकिन ये वाली जो स्कीम है ये बदलती रहती है, है ना। So it is written in the form of iambic pentameter. Iambic pentameter क्या होता है ये आप पुरानी जितनी भी सोनेट मैंने आपको डिस्कस कराई है सभी में बताया है, ठीक है ना। आयम का मतलब क्या होता है? आयम हमारा बेसिकली दो, यानी कि एक साइल टू साइलेबल का कोई वर्ड होता है, ठीक है ना, उसमें आपका एक साइलेबल होता है, कौन सा वाला? एक साइलेबल होता है स्ट्रेस्ड, यानी कि जिसमें ज्यादा टाइम लगता है बोलने में। एक होता है आपका अनस्ट्रेस, ठीक है ना। तो ऐसे एक साइलेबल से और ऐसे एक साइलेबल से हमारा एक कंप्लीट फीट बन जाता है, मतलब एक फीट बन जाता है। एक फीट में हो सकता है कि एक ही शब्द हो, यानी कि वन वर्ड ही हो सकता है, या हो सकता है कि उसमें दो वर्ड हो जाएं। कभी कभी एक ही वर्ड में दो साइलेबल हो जाते हैं तो वो एक ही फीट हो जाएगा। कभी कभी सिंगल वर्ड का एक फीट होता है तो सिंगल वर्ड और सिंगल वर्ड हमारे दो वर्ड होके एक फीट बनाएंगे, तो ये हमारा एक फीट होता है, ठीक है ना। तो आयम्बिक पेंटामीटर में बेसिकली क्या होता है? पेंटामीटर का मतलब होता है फाइव। तो एक ऐसी लाइन जिसमें एक दो तीन चार पांच, जिसमें पांच फीट होते हैं, मतलब एक के टुकड़े कर दो, इसके टुकड़े कर दो, इसके टुकड़े कर दो, इसके टुकड़े कर दो और इसके टुकड़े कर दो। अब इसमें हमारे कितने साइलेबल हो गए? दो साइलेबल इसमें हो गए, दो साइलेबल इसमें हो गए, दो साइलेबल इसमें हो गए और दो साइलेबल इसमें हो गए, दो साइलेबल इसमें हो गए, मतलब टेन साइलेबल लाइन होती है और फाइव फीट होते हैं। क्लियर हो गया ना। और आयम्बिक पेंटामीटर ये हमारा होता है। A line containing five iambs, iambs को मैंने बता दिया, आयम का मतलब फीट होता है। Which is rhythmic and regular, जो रेगुलर होती है और रिदमिक होती है। O nightingale that on yon bloomy spray, यहाँ पर बाई आ रहा है, ठीक है ना। और warblest at eve when all the woods are still, यहाँ पर स्टिल आ रहा है। तो ये जो हमारी राइम होगी ये अलग जाके मिलेगी दूसरी जगह पे, जैसे यहाँ पर विल आ रहा है, ठीक है ना, तो इससे मिल रहा है एल और एल, क्लियर है ना। जब पूरी पोएम को पढ़ाऊंगा तो समझा दूंगा। जब पूरी लाइन को हम पढ़ेंगे तो इसमें आपके फाइव फीट होंगे। इस लाइन को पूरी को पढ़ेंगे यहाँ से यहाँ तक तो फाइव फीट होंगे, इस लाइन को यहाँ से यहाँ तक पढ़ेंगे तो फाइव फीट होंगे, पूरी को यहाँ तक पढ़ेंगे तो फाइव फीट होंगे, इस तरीके से। अब चलते हैं थोड़ा सा आगे, मैंने इसको तो आपको बता दिया। बेसिकली ये छोटी छोटी चीजें ये सभी लोग तो आप पहले से ही जानते होंगे, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं। So the poem contains poetic device, ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। The poem contains poetic device, इसमें कुछ पोएटिक डिवाइस हैं जैसे कि एंजाममेंट होता है। एंजाममेंट बेसिकली क्या होता है आपको बताना आवश्यक है, क्योंकि कभी कभी पूछ लिया जाता है, फिगर ऑफ स्पीच में पूछ लिया जाता है कि एंजाममेंट क्या होता है।
तो एंजाममेंट एक ऐसा पोएटिक डिवाइस होता है जिसमें जब हम किसी लाइन को पढ़ते हैं तो इस, जैसे कि कोई पोएट्री की लाइन है, बेसिकली हर लाइन के पीछे कॉमा लगा दिया जाता है। जैसे कि इस लाइन के पीछे फुल स्टॉप लगा दिया, इसके पीछे कॉमा लगा दिया, ठीक है, और इसके पीछे कुछ नहीं लगाया और इसके पीछे कुछ लगा दिया और यहाँ पर फिर कुछ सेमी कॉलम लगा दिया, फिर नई लाइन लिख दी। तो ये जो लाइन है, मतलब ये लाइन यहाँ पर कुछ भी नहीं लगाया और यहाँ पर आकर फिर यहाँ पे फुल स्टॉप कॉमा या कुछ लगाया। तो इन दो लाइन्स में हमारा कौन सा वाला डिक्शन यूज किया गया है, यहाँ से यहाँ तक हमारा एंजाममेंट यूज किया गया है। इसका मतलब होता है incomplete sentence at the end of successive line. Line खत्म हो जाती है लेकिन सेंटेंस खत्म नहीं होता, मतलब उसका सेंस कंप्लीट नहीं होता। उसके लिए हमें जंप करके नीचे वाली लाइन पे आना पड़ेगा। In several lines such as portend success in love, ठीक है, of joys will have linked that armour's power to thy. तो यहां पर दे दिया गया दाई, अब दाई के बाद में कुछ है ही नहीं, आगे कुछ नहीं है, मतलब सेंस कहाँ गया इसका पता ही नहीं पड़ रहा। तो जब तक हम आगे वाली लाइन नहीं पढ़ेंगे नीचे वाली, तब तक हमें कंप्लीट नहीं होगा, ठीक है, चलेगा। सॉफ्टली, तो there is only one end stop. अगर इस पोएम की बात करें तो इसमें एक एंड स्टॉप लाइन है जो कि सबसे लास्ट में आती है, which occurs at the concluding line of the poem. Poem की सबसे लास्ट लाइन जो है वो हमारी एंड स्टॉप्ड लाइन है, ठीक है, याद रखिएगा। The poet has also used another literary device. इसमें कुछ और भी लिटरेरी डिवाइस का यूज किया गया है। हाइपोटेक्स किसे कहते हैं, कोई मुझे बता सकता है? If anyone can tell me the figure of speech और लिटरेरी डिवाइस हाइपोटेक्सिस, बताइएगा। सभी कैंडिडेट को ये क्वेश्चन दिया जा रहा है, तो सभी लोग मुझे बताएंगे हाइपोटेक्सिस का मतलब क्या होता है। जिसको आता हो वो अपना हैंड रेज कर दे, है ना, बता दीजिएगा। सभी कैंडिडेट बताएंगे हाइपोटेक्सिस का मतलब क्या है, बहुत जल्दी बताएंगे, ठीक है। ओके ब्रजेंद्र सिंह बताइएगा, सभी लोग बताएं मुझे। Sheetal Rajput, Archana, no idea sir. Brajendra Singh ने रेज हैंड किया है बट आंसर नहीं आया। कुमारी रीना, किसी को नहीं पता है। चलिए विक्षा, किसी को नहीं पता है। तो देखिए हाइपोटेक्सिस एक इस तरीके का, मौसमी पेन, नो आइडिया। आपके सामने लिखा तो है, आपके सामने लिखा हुआ है, देखो आपके सामने लिखा हुआ है। तो देखिए हाइपोटेक्सिस बेसिकली क्या होता है, हाइपोटेक्सिस एक तरीके का एक कॉम्प्लेक्स सेंटेंस, कॉम्प्लेक्स सेंटेंस समझ लीजिए। उसमें होता क्या है, एक जो क्लॉज होता है, मतलब ऊपर वाली जो लाइन होती है उस पर एम्फेसाइज किया जाता है किसी सब्जेक्ट को या किसी ऑब्जेक्ट, ठीक है, उस पर जोर देकर बात कही जाती है।
ठीक है ना, उसे जोर देकर बोला जाता है, और जो दूसरी लाइन होती है उसके जस्ट नीचे उसमें उसको डिफाइन किया जाता है, that is the hypotaxis. तो यहां पर जब आप लाइनों को देखेंगे, O nightingale that on yon bloomy spray, यहां पर नाइटिंगल पर एम्फेसाइज किया गया है, ठीक है ना। Warble stay evening when all the woods are still, यहां पर इसको डिफाइन किया गया है कि जब सब जब पूरा जंगल शांत होता है तब तुम्हारा ये वर्बल साउंड है, मतलब तुम्हारी जो चिर्पिंग है वो इवनिंग में गूंजती हुई नजर आती है, ठीक है, याद रखिएगा। One clause depends on other clause, नहीं ये एक सिमिलर फैक्ट हो सकता है, लेकिन मैंने आपको बताया कि एक क्लॉज में एम्फेसिस होता है उस सब्जेक्ट के बारे में जिसके बात हो रही है। तो इस पोएम का बेसिकली सब्जेक्ट क्या है, नाइटिंगल है, तो नाइटिंगल पे फोकस किया जाता है, दूसरे सेंटेंस में उसको डिफाइन किया जाता है, ठीक है, याद रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट। तो ये क्लियर हो गया। So hypotaxis, it is the subordination of one clause to another. एक क्लॉज दूसरे क्लॉज से सबऑर्डिनेशन कर दिया जाता है, जोड़ दिया जाता है, जैसे कि इस लाइन में दिया गया। इस लाइन को आप याद रखिएगा, O nightingale that on yon bloom spray. Bloom spray का मतलब है खुश मिजाज, वर्बल्स का मतलब है जो गाने होते हैं उसके वो, ठीक है ना, आर्किक है ये। एट ईव का मतलब शाम को टाइम में, when all the woods are still, जब पूरा जंगल शांत होता है, जब कोई नहीं गाता, जब सब कुछ शांत हो जाता है। Here the first line focus on the nightingale while the following line gives further explanation out, ठीक है। तो this poem contains alliteration, इसमें हमें एलिट्रेशन भी देखने के लिए मिलता है। एलिट्रेशन क्या होता है सभी कैंडिडेट बताइए, ठीक है ना। पोएम तो आपकी डिटेल में चल रही है, बट सभी लोगों को बताना पड़ेगा what is alliteration and what is assonance. पूरी पोएम का आंसर, पूरे क्वेश्चन का आंसर क्वेश्चन नंबर टू है आपका और क्वेश्चन नंबर वन है आपका, और हर चीज का आंसर आपके सामने लिखा हुआ है, है ना। I just want to tell कि सभी लोगों को आता है या नहीं आता है, ये आपको बताना है, ठीक है। चलिएगा, सभी कैंडिडेट बताएंगे what is alliteration और what is assonance, what is the difference between alliteration and assonance. चलिएगा, निशा यादव, शिखा यादव, सभी कैंडिडेट बताइएगा। Suman, Shamir, one clause depends, अभी तक किसी का आंसर नहीं आया है। ओके मीनू, रिलीफ आ रहा है। अर्चना, बार बार एक वर्ड्स का रिपीटेशन आ रहा है। चलिए, तो देखिए स्पष्ट तौर पे कॉन्सोनेंट रिपीट, वेरी गुड। देखिए एलिट्रेशन क्या होता है? एलिट्रेशन का मतलब होता है किसी वर्ड में, यानी किसी लाइन में, किसी कॉन्टेक्स्ट में जो पहला लेटर होता है उस पहला लेटर का जो कॉन्सोनेंट साउंड है वो उसके नजदीकी वर्ड से या नजदीकी फ्रेज से बार बार रिपीट किया जा रहा हो, पहली करेक्टरिस्टिक है, ठीक है। दूसरी करेक्टरिस्टिक हमारी क्या है कि जरूरी नहीं है कि वो कॉन्सोनेंट साउंड ही हो, कभी कभी पूरा का पूरा एक कंप्लीट वर्ड होता है उसका इनिशियल जो वोवल साउंड होता है उसका भी कंस्टेंटली रिपीटेशन हमारा कभी कभी एलिटरेशन मान लिया जाता है। दूसरी कंडीशन ये है कि उसमें जिसमें जो अगर कोई वर्ड ऐसा होता है जिसमें इनिशियल वोवल लेटर होता है तो उसमें क्या होता है, जो वोवल साउंड है, जो कॉन्सोनेंट, भले ही यहाँ पे तो वोवल साउंड है, ठीक है ना, लेकिन उसमें जो कॉन्सोनेंट साउंड होता है वो उसके स्ट्रेस साइलेबल में होता है, ठीक है ना, उसके स्ट्रेस्ड साइलेबल में होता है। जैसे कोई वर्ड आपका टू साइलेबल का दिया हुआ है तो ये स्ट्रेस साइलेबल हो गया और ये आपका अनस्ट्रेस्ड साइलेबल हो गया। ये एक बहुत ही डिफिकल्ट करेक्टरिस्टिक बता रहा हूं जो आपको कहीं पर नहीं मिलेगी। तो स्ट्रेस्ड साइलेबल का पहला लेटर हमारा क्या हो सकता है, स्ट्रेस्ड साइलेबल का आपका हमारा जो हो सकता है वोवल लेटर हो सकता है, ठीक है ना। लेकिन इसमें जो बीच में जो कोई लेटर दिया गया होगा वो कॉन्सोनेंट साउंड होगा तो उसका बार बार रिपीटेशन होगा, वो हमारा अलिटरेशन हो जाता है, ठीक है, याद रखिएगा। तो हमारे सामने क्वेश्चन बेसिकली अभी ये नहीं है, अभी तो हम केवल पोएम को पढ़ा रहे हैं, जब क्वेश्चन कराएंगे तब सारी चीजें बता देंगे। तो एलिट्रेशन का यूज किया गया है कुछ वर्ड से, जैसे रिलीफ दिया गया है, रिलीफ में आर दिया गया है, आर दिया गया, ठीक है। म्यूज दिया गया है, मीट दिया गया है, म्यूज और मीट दोनों एलिट्रेशन है। देम दिया गया है, देयर दिया गया है। और उसके बाद में on the other hand the following words contain assonance. Assonance इसका थोड़ा सा अलग होता है। यहाँ पर क्या था, इसमें कॉन्सोनेंट साउंड का रिपीटेशन है in the beginning of the word, ठीक है ना। यहाँ पर इन the middle हम देखते हैं जो वोवल साउंड है वो हमको देखने के लिए मिल जाता है, कहीं पर भी वोवल साउंड का जो रिपीटेशन है वो हमको देखने के लिए मिल जाता है, तो वो हमारा एसोनेंस होता है। क्लियर है, याद रखिएगा, बिगिनिंग में हो सकता है, मिडिल में हो सकता है। तो ये दो तरीके के हमारे यहाँ पे फिगर ऑफ स्पीच यूज किए गए, इन वर्ड्स को आप लोग याद रखेंगे। अच्छा, इसमें डिक्शन की अगर बात करें, डिक्शन का मतलब जो रूपरेखा है, शब्दों का जो खेल है वो कैसा है। तो यहाँ पे जो डिक्शन यूज की गई है, contain some words classical language, कुछ डिक्शन में क्लासिकल लैंग्वेज का इस्तेमाल किया गया। जैसे दाऊ जो है, दाऊ का मतलब तू होता है और बेसिकली इसको हम यू बोलते हैं। यू हमारा सेकेंड पर्सन प्रोनाउन है और जो दाऊ हमारा ये भी हमारा सेकेंड पर्सन प्रोनाउन है। यू का मतलब तुम होता है, ठीक है ना, दाऊ का मतलब तू होता है। पेस्टोरल लैंग्वेज में दाऊ का मतलब तू होता है। तो ये कुछ एंशियंट लैंग्वेज यानी कि क्लासिकल लैंग्वेज के वर्ड्स हैं जो यहाँ पर यूज किए गए हैं। जैसे thou fresh hope the lover's heart dost. अब डोस्ट का मतलब होता है डज, क्या होता है डज और इट, ठीक है ना। फिर एज दाऊ दिया गया, ईयर दिया गया, ईयर का मतलब यहाँ पर है ईयर और एक है आपका ईयर, दो यहाँ पे आपके वर्ड के मतलब होते हैं, ठीक है ना। हैजेस्ट दिया गया तो हैज का मतलब है हैज और इट, ठीक है ना, और संगटुलेट। तो ये कुछ क्लासिकल लैंग्वेज के वर्ड्स यहाँ पे यूज किए गए हैं डिक्शन में, वो आपको याद रखना है। क्लियर है, चलेगा आगे बढ़ते हैं थोड़ा सा और।
आगे बढ़ते हैं, आगे दिया गया है तो this poem is all about success. अगर इस पोएम की बात करें तो very briefly we can say that this poem is all about success, hope and fulfilment in the love and contains a message of hope and success in love for lovers. इस पोएम की जो पूरी थीम है वो यही है कि ये पोएम सक्सेस के बारे में है, होप के बारे में है और प्यार की फुलफिलमेंट के बारे में है, जो कंटेंट करती है अपने अंदर एक मैसेज और होप, यानी कि उम्मीद का एक संदेश है इसके अंदर, सफलता का एक संदेश है जो प्रेमियों के लिए है कि इस म्यूजिक को सुनने के बाद बाद में उनका जो प्यार है वो सफल हो जाएगा। यहाँ पे कुछ लाइन्स हैं, it has a line which can be used as a love quote, thou with the fresh hope the lover's heart dost fill, while the jolly hours lead on prosperities. ये कुछ ऐसे कॉन्टेक्स्ट हैं जिनको एक कोई जो आज के ज़माने में जो कोई प्रेमी होता है, यानी जो लवर होता है, वो इन लाइन्स को अपनी बिलव्ड को शेयर करने के लिए यूज कर सकता है, है ना। एक और यहाँ पे दिया है, लास्ट लाइन को बता देता हूँ मैं, ये कुछ लाइन है, ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इनको भी लोग अपनी शेरो शायरी में शेयर कर सकते हैं, इस लाइन का भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस है, ठीक है। तो ये तो हो गया हमारा कंप्लीटली इसका डिस्क्रिप्शन। अब हम बात कर लें इसकी पोएम के बारे में। तो इसका डिस्क्रिप्शन कंप्लीट तरीके से सभी को समझ में आ गया तो मुझे बताइए, और नहीं आया हो तो कोई ऐसी चीज़ जो बच गई हो जो मैंने नहीं बताई हो तो आप मुझे पूछ लीजिएगा, ठीक है। फिर हम उसके बाद में आगे बढ़ेंगे, ठीक है। चलिएगा, तो इस पोएम की तरफ एक बार नज़र कर लेते हैं थोड़ा सा। वैसे तो मैंने सब कुछ बता ही दिया है, हल्के से मैं और बता देता हूँ इसको। तो किसी का कोई क्वेश्चन हो तो आप लोग बताइए, उसके बाद में चलेंगे। ओके, शीतल, आशुतोष, शिखा यादव, अर्चना, आफरीन, अर्चना त्रिपाठी और कुमारी, सभी लोगों को कोई प्रॉब्लम तो नहीं है, क्लियर है। रितु चौधरी, ठीक है। तो चलिएगा बात और देखिए, अब आप लोगों की रक्षाबंधन तक क्लासें थोड़ी ऐसी हो पाएंगी डमाडोल तरीके से, क्योंकि घर पे गेस्ट आने वाले हैं और मेरी सिस्टर तो आई गई है, मेरा छोटा वाला भांजा आ गया है, तो शायद मुझे लगता है कि अब मैं इतना ज़्यादा बिजी हो जाऊंगा कि क्लासें आपकी मुश्किल हो पाएंगी। मुश्किल का मतलब ऐसा नहीं है कि नहीं हो पाएंगी, बट कम हो पाएंगी, है ना। जब सब कुछ सही हो जाएगा उसके बाद में आपकी क्लासें रक्षाबंधन के बाद सही तरीके से स्टार्ट हो पाएंगी, ठीक है। तब तक आपकी जो भी स्टडी करा दी है आप उस पर फोकस करिए, ठीक है। अच्छा, वीरेंद्र सर आ गए। और वीरेंद्र सर क्या हाल है आपके? सर हम फिरोजाबाद में रहते हैं, फिरोजाबाद में। चलिएगा, तो आगे बढ़ते हैं। चलिए, तो सबसे पहले बात कर लेते हैं पोएम के। वैसे तो मैंने टोटल पोएम आपकी कंप्लीट करा दी है, हर एक शब्द मैंने आपको समझा दिया, मैं सिर्फ एक बार समझाऊंगा सब कुछ। तो पोएट कहते हैं यहाँ पे यानी कि अपोस्ट्रोफी का यूज किया गया है, ओ नाइटिंगल डायरेक्ट एड्रेस है, O nightingale that yon bloomy spray, bloomy spray का मतलब है खुश मिजाज, ठीक है ना। तो हे नाइटिंगल, तुम्हारे इस खुश मिजाज, वर्बल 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 सिस्ट का मतलब है यहाँ पर उन सॉन्ग्स से जो उसके मुंह से निकलते हैं, उस साउंड से जो वो क्रिएट करती है। एट ईव, ईव हमारे क्लासिकल वर्ड है, इसका मतलब होता है इवनिंग। क्या होता है?
इवनिंग, ठीक है ना, evening. When all the woods are still, तो यहाँ पर पोएट कहते हैं हे नाइटिंगेल, तुम्हारा जो खुश मिजाज, मन को मुग्ध करने वाला ये जो साउंड है, ये उस समय पर भी आता रहता है जब हर चीज शांत होती है। जंगलों में किसी का साउंड नहीं आता, सब कुछ शांत है, तब तुम्हारा साउंड आता है। Thou with the fresh hope the lover's heart dost ill, तो तुम्हारा ही जो आवाज है, तुम्हारा जो साउंड है, ठीक है ना, वो क्या करता है, फ्रेश होप, एक तरोताजा उम्मीद क्रिएट कर देता है। The lovers heart dost fill, और उस उम्मीद से उन प्रेमियों का जो दिल है उस आशा के साथ में भर जाता है। एक नई उम्मीद पनपने लगती है कि मेरा जो प्यार है वो सक्सेस हो जाएगा, मैं जिससे प्यार करता हूँ वो मुझे मिल जाएगी। While jolly hours lead on propitious May, तो यहाँ पर ये जो दिया गया जॉली का मतलब होता है खुश, क्या होता है, हैप्पी होता है। और ये आवर्स दिया गया है, आवर्स यहाँ पर एक ग्रीक माइथोलॉजी का एक वर्ड है, कहने का मतलब ये आपके जो गॉड थे ज्यूस, उनकी बेटी है ये आवर्स, ठीक है ना, जिसको होरेस होरेस डेटिज के नाम से भी हम जानते हैं। तो बेसिकली ये क्या करती थी, ये डांस करती थी, है ना, इनके डांस के कारण, और ये बहुत ज्यादा खुश होकर डांस करती थी, तो जो सीजन हुआ करते थे वो चेंज हो जाते थे। तो यहाँ पर पोएट कहता है कि thou with fresh hope the lovers heart dost fill, कि तुम्हारी इस मंत्रमुग्ध करने वाली आवाज से, इस प्यारी सी आवाज से, इस चिर्पिंग से जो लवर्स हैं उनके हृदय में नई उम्मीद भर जाती है, उनको लगने लगता है कि उनका जो प्यार है वो सफल हो जाएगा। और उस चीज में क्या होता है, वाइल जब the jolly hours, यानी कि वो जो ग्रीक डाइटीज हैं वो खुश होकर डांस करती हैं, जिसके कारण मई का महीना आ जाता है। तो बेसिकली ये जो बात हो रही है नाइटिंगेल के गाने की, ये मई के महीने की हो रही है, ठीक है। इसके बाद में बात कर लेते हैं नेक्स्ट। अब पोएट उसके गाने को, उसकी आवाज को कहता है दाई लिक्विड। लिक्विड वो यहाँ पर ये कहता है क्योंकि उसके जो सॉन्ग है वो फ्लो करते हैं, फ्रीली फ्लो होते हैं, हवा के साथ फ्लो होते हैं, ठीक है ना। दाई लिक्विड मतलब तुम्हारे जो साउंड है वो तो बहता है। Notes that close the day, close the eyes of day, यानी कि इवनिंग हो जाती है उस समय तक तुम्हारे गाने बजते रहते हैं, तुम्हारा जो साउंड है वो जंगलों में गूंजता रहता है। अब यहाँ पे कहता है कि first heard before, first heard before, मैंने पहली बार सुना है, मैंने पहली बार सुना है। पोटेंट सक्सेस इन लव, कि तुम्हारे जो गाने हैं वो प्यार में सफलता का प्रतीक होते हैं, ठीक है ना। तुम्हारे जो गाने हैं वो प्यार में सफलता का प्रतीक होते हैं। अगर तुम्हारे गानों को सुन लूं, तुम्हारे साउंड को सुन लूं, तो ऐसा लगता है कि मेरा प्यार सक्सेस हो जाएगा। समझिएगा, अभी मैं इस लाइन को कंप्लीट नहीं कर रहा हूं, ये लाइन मैंने छोड़ दी है, ठीक है ना, ये लाइन मैंने अभी छोड़ दी है। मैंने first heard before potent success in love यहां से किया है।
इसको मैं अलग कलर से कर देता हूँ, स्किप कर देता हूँ, ठीक है ना। इसको मैंने अलग किया है, इसको मैं अभी समझाऊंगा थोड़ा सा और लाइन को क्लियर करूंगा, उसके बाद में ये कंप्लीट होगी। तो first heard before potent success in love, O O if Jove's, Jove's यहाँ पर किसके लिए आया है? गॉड के लिए आया है। इसको हम ज्यूस भी बोलते हैं, क्या बोलते हैं इसको? ज्यूज भी बोलते हैं। O if Jove's will have linked the amorous power, तो पोइट कहता है कि हे नाइटिंगल, हे नाइटिंगल, अगर गॉड ने क्या किया है, गॉड ने तुमको इस पावर से लिंक कर दिया है। एमरस पावर मतलब ये पावर जो लोगों के अंदर हैप्पीनेस क्रिएट करती है, पॉजिटिविटी फैलाती है, वो पावर तुम्हारे अंदर क्रिएट की है। O if Jove's will have linked that amorous will to thy soft lay, मतलब तुम्हारी इस मधुर आवाज में पावर दे दी है, तो तुमको क्या करना चाहिए? Now timely सिंग, तो तुमको समय से गाना चाहिए मेरी नाइटिंगल, तुम समय से क्यों नहीं गाती हो? Ere the rude bird of hate, उस पक्षी से पहले जो कैसा है, बर्ड ऑफ हेट है, जो घृणा का पक्षी है, ईर्ष्या का पक्षी है, जिसके मुख से ईर्ष्या निकलती है, हेट्रेड निकलती है, ठीक है ना। The shallow cuckoo's bill, कौन सी वाली देखिए, ere the rude bird of hate the shallow cuckoo's bill, यानी उस कुकू की चोंच से जो कि किसकी है, बर्ड ऑफ हेट है, उससे बहुत ही ज्यादा हेट्रेड साउंड निकलता है, उसके साउंड से पहले तुमको गाना चाहिए। Foretell my hopeless doom in soon grow, क्यों? क्योंकि अगर इसने पहले गाया, इस रूड बर्ड ऑफ हेट ने पहले गाया, तो जब भाई जो पहले गाएगा उसी का साउंड मेरे कानों में जाएगा। तो she will foretell my hopeless, ये मेरे होपलेस, मेरे बुरे दिनों के बारे में मुझको याद दिलाएगी। Dooms in soon grow near, यानी कहीं दूर ये गाना गा रही होगी और मुझे उस सारे चीजों की याद आ जाएगी जो मेरे साथ बुरा समय गुजरा है। ग्रो नियर का मतलब है समवेयर, और ये वो जगह होती है जहां पर लोग एडवर्सिटीज में घिरे होते हैं, ठीक है ना, डिसअपॉइंट होते हैं, उन सारी जगह की तरफ यहाँ पर पोएट इशारा कर रहा है। आगे कहता है पोएट के as thou from year to year, यहाँ पे दो तरीके से हम इसका सेंस लगाते हैं। एक तो मतलब होता है कान से कान, मतलब person to person, individual to individual, और दूसरा मतलब है साल दर साल, ठीक है ना, साल दर साल। तो कुछ भी समझ लीजिए, मतलब एक ही निकलेगा। As thou from year to year has sung too late, अगर हम देखें तो हर व्यक्ति तुम्हें यह बताता है, जिसने भी सुना, यानी कि ईयर टू ईयर जिस व्यक्ति ने भी सुना है वो यही कहता है कि thou from hast sung too late, कि तुम हमेशा लेट गाती हो। या फिर ऐसे कहें कि सालों से देखता चला आ रहा हूं, पोइट कहते हैं सालों से देखता चला आ रहा हूं कि हर साल तुम लेट गाती हो, तुम बाद में गाना सुनाती हो।
फॉर my relief, जिससे कि मुझे रिलीफ मिल सके। येट हैडस्ट नो रीजन, अब तुम लेट क्यों गाती हो, क्या इसका कोई रीजन है? मेरे हिसाब से तो इसका कोई रीजन नहीं है। पोइट कह रहा है मेरे हिसाब से तो इसका कोई रीजन नहीं है जो तुम लेट गाती हो, और कोई रीजन है तो मुझे बताओ क्या रीजन है। वे अब वो अपने आप ही कहता है whether the muses or love call thee his mates. Mates का मतलब होता है अपने साथियों के लिए। क्या जो म्यूजेज हैं, the goddess of Greek love हैं, वो हैं, यानी जो भी गॉडेज हैं वो सभी तुमको अपने पास बुला लेती हैं, और लव कॉल दी, या कोई प्यार करने वाला तुमको अपनी तरफ बुला लेता है अपनी बिलव्ड को खुश करने के लिए, ठीक है। तो पोएट कहता है अगर ऐसा है भी, अगर ये लोग तुमको बुला भी लेते हैं तो फिर क्या है, बोथ देम I सर्व, तो मैं दोनों को ही सर्व करता हूं, मतलब मैं गॉडेज ऑफ पोएट्री को भी सर्व करता हूं because I am a poet, मैं अपने आप में एक पोएट हूं। And of their train I am, और मैं अप, देखिए मैं ये कह रहा है बोथ देम I सर्व, मैं दोनों को ही सर्व करता हूं because I am a poet and I am a lover also, मैं एक लवर भी हूं। तो and of their train am I, ये हमारा क्या है, ये पोइट यहाँ पर लास्ट में कह देता है कि मैं उन दोनों के साथ चलता हूं। तो बेसिकली तुमको मेरे लिए पहले गाना चाहिए। तो हमारी ये पोएम हो गई फिनिश। इसमें अब किसी तरीके की कोई प्रॉब्लम हो, कोई भी वर्ड ऐसा हो जो मैंने नहीं क्रिएट किया हो, नहीं समझाया हो, तो आप मुझे बताइएगा। उसके बाद में हम टेन थर्टी पी एम पे मिलेंगे। जो मैंने कल पोएम आपकी स्टार्ट की थी, है ना, कौन सी वाली स्टार्ट की थी, आ, क्या नाम था उसका, the tower, ठीक है ना, tower by W B Yeats. उसका हम सेकंड सेक्शन आज कंप्लीट कराएंगे और सभी लोग तैयार रहिएगा, ठीक है ना। नहीं, ग्रोव का मतलब ग्रेव नहीं होता है, ठीक है ना। ग्रोव का मतलब बेसिकली जंगलों से होता है, ठीक है। ग्रोव का मतलब बेसिकली जंगलों से, फॉरेस्ट से होता है। चलेगा, तो सभी लोगों को गुड इवनिंग। और आज शाम को क्लास नहीं होगी आपकी, यूट्यूब चैनल पे कोई क्लास नहीं होगी अभी दो चार दिन तक शायद नहीं हो, ठीक है ना। चलिएगा, तो सभी लोगों को गुड इवनिंग। और जितनी भी मैंने अभी स्टडी करा दी आपको, कंप्लीटली आप लोग लर्न करिए। लाइव क्लास का इंतजार करना छोड़िए कि लाइव क्लास आएगी तभी पढ़ेंगे। मैंने बहुत कुछ करा दिया है, इतना करा दिया है कि आप एक महीने में कंप्लीट नहीं कर पाओगे, ठीक है ना। तो जो कुछ भी प्रीवियसली हो गया उसको आप आप लर्न करना शुरू कर दीजिए।